आज हमारे यहां किल्यन में लाइनिंग होगी जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहां डाल्मिया की 618 और 218 की ब्रिक्स रखी हुई है इसमें केमिकल कंपोजिशन इल्मुना 70% होता है इसके अलावा जो है अधर कंटेंट है मैंगनेशिया वगरा भी रहता है दो दो तिन तिन परसेंट रहता है कि दो कुछ इलकलीज रहती है कि इसलिए इसको इल्मुना ब्रिक्स कहते हैं मैक्सिमम में अल्मुना होता है इसलिए इसको ईल्मुना ब्रिक्स भाजाता है कि अंदर आज लाइनिंग होनी है जैसे कि हम आज देख पा रहे हैं कि अंदर जा रहे हैं तब हम दिखाएंगे कि कहां पर ब्रिक लाइनिंग होनी है जैसे कि जो इरिये हैं यह सिल दिखाई दे रहा है कि इसमें आज लाइनिंग होनी है यह ओल्ड लाइनिंग है यह जो लाइनिंग है यह सही है इसलिए यहां पर ब्रेक नहीं किया गए ठीक है थोड़ा आगे जाके देखेंगे तो वहां पर आज देख पाएंगे कि रात में कैसे लाइनिंग की गई है यह लोकेशन में लाइनिंग की गई है यह 618 वा 218 की दूइक लाइनिंग गई है इसमें दो एक कर एस्यों है कहीं कहीं तीन एक कर एस्यों भी है उस्के बाद जेह है है कि अभी इसमें जैक लगा जाए नहीं लगा है जैक लगा के टैट किया जाएगा उसके बाद किलन को रोटेशन किया जाएगा उसके बाद उपर भी लाइनिंग की जाएगे